Hello traders and welcome to the studio members. आज करीब तेरह दिन के बाद, अगर हमें सही से याद है तो पूरे पूरे तेरह दिन के बाद हम कोई ट्रेडिंग का वीडियो अपलोड कर रहे हैं। आज के दिन सन फार्मा को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने मॉर्निंग में ये स्टॉक अपने ग्रुप में शेयर कर दिया था। सो 9:45 की ये फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है, 9:45 की कैंडल का एग्जैक्ट लो मार्क करके हमने शेयर किया था और हमने लिख दिया था कि हम लोग इसके नीचे आज के दिन सिर्फ शॉर्ट के लिए जाएंगे। स्क्रीनशॉट अपने प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL पर यहाँ पर हम शो करने की कोशिश करेंगे, जहाँ पर ये हमने एग्जिट कब करनी है और पोजिशंस वगैरह कब कितनी एग्जिट करनी है, सारी चीज़ें वहाँ पर हमने शेयर की थी। ओके, सो अब सन फार्मा में देखिए अपना डेली टाइम फ्रेम का चा-, चार्ट है, इसके अंदर कुछ एक रेंज हम मार्क करने की कोशिश करेंगे, जैसे कि ये तो एग्जैक्ट ही अपना, अ, रेजिस्टेंस एरिया हो गया है और पीछे तक और अगर हम इसको स्ट्रेच करते हैं तो पास्ट ये हमारा डाटा है। अभी आगे की वीडियो में मैं एक एक कैंडल को रीड करने की कोशिश करेंगे और एक एक कैंडल से आज के किस तरह से हमने लेवल्स निकाले, कैसे हमारी entry, stop loss, higher time frame की लेवल किस तरह से निकाले, एक एक चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। बट यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है ना, प्राइस एग्जैक्ट कल हमारी रेंज के नीचे क्लोजिंग देने के बाद में, जो फ्राइडे का सेशन था, रेंज के नीचे क्लोजिंग देने के बाद में आज के दिन इसने सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही दिखाई है। लास्ट जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था एच ई एल का, उसमें भी एक सही सीधा साधा सेटअप था। अगर एच ई एल वाला वीडियो आपने नहीं देखा तो उसको आप देख सकते हो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमने उसके अंदर बताई थी। तीन सेटअप्स बताए थे स्मार्ट मनी के थ्रू, तीन सेटअप्स बताए थे ट्रेड करने के लिए। तो एच ई एल के अंदर भी आई थिंक करीब ग्यारह, ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये कुछ का प्रॉफिट अपना हुआ था। ओके, सो वापस से सन फार्मा के चार्ट के ऊपर चलते हैं और ये पूरी एक रेंज हमने ड्रॉ की, जिस ग्रीन कैंडल का आप हाई देख रहे हो और उसके बाद में जिससे एक पिन बार का आप हाई देख रहे हो, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। सो अभी इन दोनों कैंडल्स को हम लोग रीड करने की कोशिश करेंगे, कैसे इन दोनों कैंडल्स की मदद से हमने आज का अपना लेवल ड्रॉ किया, इसको देखेंगे। अपनी पोजीशन बुक में चलते हैं एंड, uh, कितनी क्वांटिटीज़ वगैरह थी, क्या था, इसको देखने की कोशिश करेंगे। सो पोजीशन बुक ओपन करते हैं। ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट है। हमने बोला था कि सेवन नाइन्टी फाइव पर हम एग्जिट कर देंगे, तो सेवन नाइन्टी फाइव का एग्जैक्ट टारगेट तो हमको मिला जो, अ, टेलीग्राम पर हमने शेयर किया था, बट वहाँ पर हम निकल नहीं पाए। सो ऑर्डर बुक में चलेंगे। ओवरऑल जो हमारी आज की क्वांटिटी थी, जबकि नौ सौ पचास, नौ सौ पचास क्वांटिटी के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। वन ज़ीरो ज़ीरो सेवन पर अपनी एंट्री थी, one zero, one zero point two zero, लगभग, अ, तीन रुपये बीस पैसे के आसपास का अपना इसके अंदर, अ, स्टॉप लॉस बन रहा था। सो, अ, एक ठीक ठाक सा था, बट बहुत बड़ा हमारा रेशियो इसके अंदर से अचीव नहीं कर पाए, क्योंकि one is to two point something का आर आर रेशियो अपना आज के दिन का बना था। एग्जैक्ट टारगेट तक तो प्राइस पहुंचा, बट मज़ा नहीं आया उसमें। वापस से पोजीशन बुक में चलेंगे। सो ओवरऑल जो अपना आज का प्रॉफिट है सेवन थाउजेंड के अराउंड का ही अपना प्रॉफिट बना। सो एक चीज़ जो आज के ट्रेड में, उसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। एक चीज़ जो आज के ट्रेड में हमको समझ में आई ना कि प-, एग्जैक्ट हमें मालूम भी है कि हमारा टारगेट कहाँ पर होगा या कहाँ पर हमें एग्जिट करनी है, मालूम होने के बावजूद भी हम वहाँ पर नहीं निकल पाए हैं। तो जो मॉर्निंग की 9:15 की कैंडल का लो था वहाँ पर हमने अपनी एग्जिट की थी। सो थैंक्स, वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड स्टार्ट करते हैं आज का अपना ही वीडियो। डेली टाइम फ्रेम के लेवल्स, लोअर टाइम फ्रेम के लेवल्स, कंफर्मेशंस, एंट्री, एग्जिट, ये सारी चीज़ें हम एक बार आपको बताएंगे और वो समझ में आ जाएंगे। फ़र्क होता है सिर्फ पॉइंट ऑफ व्यू का। जब वो पॉइंट ऑफ व्यू समझ में आ जाता है ना, जब एक, एक वो नज़रिया मिल जाता है कि किस तरह से हम चार्ट को देख रहे हैं, तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। लेकिन फिर भी जो मेन सवाल होता है जो आज की वीडियो में हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे, ज़्यादातर जो लोग हैं, मेजॉरिटी है, ये प्रॉफिट क्यों नहीं बना पा रही है। जब हम ये सवाल पूछते हैं कि प्रॉफिट क्यों नहीं बने, तो फिर कई सारे रीजंस निकलते हैं। क्या रीज़न है? अगर हमसे बन रहा है या आप कहीं पर ट्रेड कर रहे हो बैठ कर के, आपके बगल में कोई बैठा वो प्रॉफिट बना रहा है, तो आप क्यों नहीं बना पा रहे हो? और ये बात तो तय है कि अगर आप लॉस कर रहे हो तो कोई ना कोई तो प्रॉफिट बना रहा है, तो वो कैसे बना ले जा रहा है प्रॉफिट, आप क्यों नहीं प्रॉफिट कर पा रहे हो? और ज़्यादातर लोग ही लॉस क्यों कर रहे हैं? देखिए, कई सारे इसके रीजंस होते हैं। अब हम इसको टेक्निकल प्रोस्पेक्टिव में भी लेकर के जा सकते हैं और साइकोलॉजिकल प्रोस्पेक्टिव में भी लेकर के जा सकते हैं। साइकोलॉजिकल प्रोस्पेक्टिव में अगर हम लेकर के जाते हैं तो कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि अपनी ये जो मार्केट है, ये फाइनेंशियल मार्केट है। अगर आप इसमें काम कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप पैसा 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 जा रहा है आपका, मतलब पैसा लगा हुआ है। ऐसा तो है नहीं कि हम मार्केट को देख रहे हो और मार्केट में पैसा दे रही है। अगर आपको मार्केट से पैसा चाहिए तो पैसा डालना होगा ना, और किसी भी काम में आपका पैसा चला गया तो उसके अंदर आपके इमोशंस जुड़ जाते हैं, बहुत स्ट्रांग इमोशंस हो जाते हैं। फिर वो, वो इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं कि एक सही दिशा से आपको फिर वो डाइवर्ट करने लगते हैं, सही दिशा से डाइवर्ट करने लगते हैं। इस बात का ये मतलब है कि जो काम करना होता है ना, उसमें आप जल्दबाजी करोगे, सही डिसीजन की जगह में भी, क्योंकि जल्दबाजी करो तो वो डिसीजंस गलत होने लगते हैं। क्या होता है कि हम, हम लोग जिस मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, हमारे में जितना हम समझ पा रहे हैं, हम अपने आप से अगर हम आपको जोड़ते हैं, आपको जोड़ते हुए दिखाई पड़ता है, तो क्या हो रहा है कि हम लोगों की फैमिलीज़ में बिजनेसमैन कम ही हुए हैं। कोई ऑफिस में जॉब कर रहा है, कोई गवर्नमेंट जॉब में है, कोई कहीं से जॉब कर रहा है, मतलब उस वो, वो जॉब, जॉब के थ्रू पैसा आ रहा है। मतलब हम लोग, हम लोगों की फैमिली में अपने ट्रेडिशन में या ख़ुद भी जब हम काम कर रहे हैं तो ऐसा पैसे से पैसा बनाने का हिसाब किताब अपना नहीं रहा है, तो हम उतने यूज टू नहीं हैं। और किसी भी काम में जब हम पैसा डाल रहे हैं ना, क्योंकि उतने यूज टू नहीं है तो डिसीजंस थोड़े से गलत होते हैं। और इस मार्केट में देखा देखी बहुत होता है कि उसने कर लिया तो हम भी करेंगे। जितने बड़े बड़े डिजिट्स के स्क्रीनशॉट्स आजकल चिपकाए जाते हैं ना सोशल मीडिया पर, 1 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख, 5 लाख, 20 लाख, आप सभी लोग इसी मार्केट को, हम भी हैं, सभी लोग जानते हैं कितने बड़े बड़े स्क्रीनशॉट्स हमें दिखाए जाते हैं। तो जो मार्केट में नया आदमी आता है ना, वो यही सोचता है कि ये, ये तो हम भी कर सकते हैं, 15 मिनट में पैसा बन रहा है, 20 मिनट में पैसा बन रहा है, आधे घंटे में पैसा बन रहा है। लेकिन जब अपना पैसा डालते हैं तो फिर दिमागी संतुलन हम लोगों का डगमगा जाता है। इसको ठीक करने, क्योंकि ये तो ये तो प्रॉब्लम हुई, इसका सॉल्यूशन क्या होगा? सॉल्यूशन ये होता है कि बड़ा पैसा डालने से पहले छोटा पैसा डाल करके हम लोग एज अ प्रैक्टिशनर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि प्रैक्टिस की तो बहुत डिमांड है, बहुत ज़्यादा डिमांड है। प्रैक्टिस भी चाहिए, प्रैक्टिस के साथ साथ समय भी चाहिए, जो कि आजकल के पर्सन में या आजकल के ट्रेडर में, जो ट्रेडर नहीं बोलेंगे, प्रैक्टिशनर में नहीं है, देखने को नहीं मिलती। हम लोग जब काम करते थे तो एक ही सिस्टम पर हमें बता दिया गया था कि एक साल डेढ़ साल तक लगातार काम करो। हम क्लास में पढ़ाते हैं और एक या डेढ़ महीने में जब हम एक ही प्रोसेस में एक महीने भी रखने की कोशिश करते हैं ना, तो कुछ लोग भाग जाते हैं। मतलब उन्हें नहीं पसंद है एक प्रोसेस में इतने दिन तक काम करना। वेट करते हैं कि अब लास्ट में कुछ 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 बताया जाएगा या एंट्री बताई जाएगी, स्टॉप लॉस बताया जाएगा, कुछ बताया जाएगा। तो लोग क्या करते हैं ना, वेट करते हैं। उनको एक प्रोसेस में आगे बढ़ते रहने में बड़ी प्रॉब्लम होती, बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि जो माइंडसेट बन गया है ना, वो तुरंत तुरंत का, तुरंत बताओ, तुरंत बताओ, कुछ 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 होगा, ये प्रॉफिट जो बन रहे हैं तुरंत बताओ हमको। वो इस बात को समझना ही नहीं चाह रहा है या इस बात को समझने की कोशिश ही नहीं कर रहा है कि ये सारा गेम प्रोसेस का है, ये सारा गेम टाइम का है। एक सही सिस्टम हाथ में लगना ही काफ़ी नहीं है। अगर आपके हाथ में एक सही सिस्टम लगा है तो उस सिस्टम को आप, उस सिस्टम से आप कितना यूज टू हो, हो पा रहे हो। अगर हम एक सही सिस्टम आपको दे दें काम करने के लिए, ये फलानी लाइन है, ये ये एक लाइन है, ये एक दूसरी लाइन है। अभी चलिए आज के वीडियो में हम आपको एक सिस्टम बता देंगे, ऑलरेडी कई सारे बताएं आज की वीडियो में और हम बताएंगे एक। लेकिन ये सिस्टम है, इसके थ्रू पैसा बन रहा है, लेकिन सिस्टम बता देने भर से पैसा थोड़ी ना बन जाएगा। उस सिस्टम से आप कितना यूज टू हो, उस पर आपने कितनी धार लगाई है, आप उस, उस टूल को आप चलाने में कितना सक्षम हो। पैसा आप क्यों नहीं बना पा रहे हो? क्योंकि तो इसका लास्ट में जवाब मालूम है क्या था, क्योंकि आप चाहते ही नहीं हो पैसा बनाना, और अगर चाहते भी हो तो गलत रास्ते से चाहते हो। यही दो बड़े फैक्ट्स मेरी समझ से, यही बड़े फैक्ट्स हैं कि आप पैसा नहीं बना पा रहे हो। किस बात की हड़बड़ी है? मार्केट ऐसे ही चलती आई है सालों से, मार्केट ऐसे ही चलती रहेगी सालों तक। आपके एक ट्रेड छोड़ देने से कुछ कहीं का पहाड़ नहीं टूट पड़ेगा। समझ पा रहे हैं ना? सही सिस्टम है। मेरे वीडियो आप उठा करके देख लो, कोई भी एक सिंगल भी ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा कि बस मेरे मन में मन गढ़न कहानी है और मैंने आपको बता दिया। सारी चीज़ें लाइव हम कर रहे हैं, हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, उसके ऊपर हम बता रहे हैं कि देखो हमने किया है। ट्रेड करने से पहले हमने ग्रुप में शेयर किया है, हम लोग शॉर्ट करेंगे, देख रहे हैं यहीं से कंफर्मेशन मिलेगी, हम ट्रेड मारेंगे। अच्छा एंट्री करनी है, आज के ट्रेड में हमने बोल दिया था कि 1995 और 1996 ये हमारे टारगेट एरियाज रहेंगे, हम लोगों को यहीं पर एग्जिट करनी है, हमें मालूम है। अब इसके बाद में देखिए, हमें मालूम है कि 995 और नाइन नाइन, अ, 996 ये हमारा एंट्री एग्जिट का पॉइंट होगा। हम नहीं निकल पाए यहाँ पर, नहीं निकल पाए ना, मालूम है हमारा टारगेटेड एरिया ये है, लेकिन फिर भी नहीं निकल पाए, मौका ही नहीं दिया हमको निकलने का। मार्केट वापस से देखिए ऊपर चली गई, तो जैसे ही 915 के अंदर जाकर के ट्रेड करने लग गए, हमने फिर यहाँ से इन दो या तीन कैंडल्स के पास में हमने अपनी एग्जिट मारी है कि जो भी काम करना है, हाँ मालूम है यही करना है।
कर नहीं देना होता है तुरंत के तुरंत, बस मन में आया हो गया। संतुलित रखो अपने आप को। एक सिस्टम जो आपको मिल गया उस सिस्टम पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। नई सिस्टम है तो उसको देखने की कोशिश करो। अभी कल मॉर्निंग में क्लास हुई थी, कल मॉर्निंग की class I think two and half hour या थ्री आवर की क्लास लगभग हुई थी अपनी, और थ्री आवर की क्लास में कुछ भी नहीं हुआ, सिर्फ ट्रेड डिस्कशन हुए तो उसके बाद में साइकोलॉजी के ऊपर ही डिस्कशन चलता रहा, क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर, एक एक लोगों से question answer question answer question answer question answer, सब सिर्फ तीन घंटे तक यही चलता रहा। बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती हैं, समझ में आता है, है ना। एक सिस्टम को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ज़रूरी होता है। हम लोग डॉक्टर बनने जाते हैं, हम लोग इंजीनियर बनने जाते हैं, हम लोग किसी भी फील्ड में प्रोफेशनली अगर काम करने जाते हैं ना तो सात आठ साल लग जाते हैं, वो मिनिमम है, उतना लगना ही लगना है। आप एक्टिंग की फील्ड में, आप सिंगिंग की फील्ड में हो, क्या यहाँ पर हो रहा है कि अब छः महीने या साल भर में कोई कुछ बन गया, लेकिन मार्केट में लोग यही सब मान करके चलते हैं कि बस जल्दी से जल्दी होना चाहिए। जब तक जेब में पैसा रहता है तब तक होता है, जब जेब में पैसा खत्म हो जाए तो फिर डिप्रेशन में आप आ जाओगे, गड़बड़ हो जाना होने लगती हैं सारी चीज़ें वहीं से। टाइम दो, एक सही सिस्टम को पकड़ो, उस सिस्टम के थ्रू ही काम करो और उस सिस्टम पर आपको पूरा बिलीव होना चाहिए। सन फार्मा के ट्रेड के थ्रू हम समझाने की आपको ये कोशिश करेंगे कि किस तरह से हमने आज का अपना ट्रेड किया, और हम ये चाहेंगे कि जब भी आप ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करो तो कुछ कुछ इस अप्रोच के साथ में काम करो। हमारी भी कोई बहुत अच्छी अप्रोच नहीं है, हम भी स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने की ही कोशिश करते रहते हैं, है ना। तो बहुत कोई अल्ट्रा लेवल की हमारी अप्रोच या फिर अल्ट्रा लेवल का काम हम नहीं कर रहे, हम भी सीख ही रहे हैं। वरना हम इतने ही बड़े अगर ट्रेडर होते तो क्यों हम nine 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 five या नाइन नाइन सिक्स पर प्रॉफिट क्यों नहीं बुक कर लिए होते। वन टू थ्री से ज़्यादा हमको आर आर रेशियो मिल रहा था, फिर भी हम नाइन नाइन फिफ्टीन की कैंडल पर हमने अपना प्रॉफिट निकाला। तो हम भी कोई बहुत अच्छे ट्रेडर नहीं हैं, हम भी बस समझने की, सीखने की, प्रयास करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं। तो क्या चीज़ आप देख सकते हो ना कि एक सिस्टम पर बिलीव करके exact money management, risk management के साथ में और बिल्कुल संतुलित मन के साथ में काम आपको करना होगा। इतना भी कर लिया ना अगर आपने मेरा वीडियो देख करके, जितने भी चैनल पर वीडियोस पड़े हैं मेरे वीडियोस देख करके अगर आप इतने भी संतुलित हो गए तो बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, दौड़ने भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कहीं भी। ये जो ऑप्शंस की मारा मारी हो रही ना कि एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट, चार लॉट, ज़्यादातर ऑप्शन बायर हो चाहे सेलर हो, लॉस ही कर रहा है। और ये बात कोई भी मानने को रेडी नहीं है कि यार प्रैक्टिस करने की फील्ड ऑप्शंस नहीं है। आप एक एक लॉट के भी साथ काम करोगे ना, एक लॉट के साथ भी अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो हम जितना मान करके चल रहे हैं ना, छः महीने से लेकर के साल भर के अंदर आपकी सारी कैपिटल साफ हो जाएगी। प्रैक्टिस के नाम पर आप सिर्फ अपनी कैपिटल में आग लगाते हो। एक लॉट भी बहुत होता है, चाहे वो निफ्टी का हो चाहे बैंक निफ्टी का हो। स्पाइक्स देखते हो कितनी बड़ी बड़ी होती हैं। इक्विटी के ऊपर ही प्रैक्टिस करनी होगी। इक्विटी को समझो, पढ़ो, सीखने की कोशिश करो। जितनी देर आपका बीएनएफ चलेगा, जितनी देर आपका निफ्टी चलेगा, बैंक निफ्टी चलेगा, उतनी देर सन फार्मा चलेगा।
सन फार्मा के ऊपर प्राइस एक्शन की प्रैक्टिस करो ना, बाद में आप डेरिवेटिव्स में जाओ। सीखने का तरीका, सीखने का जो एक सही वे होता है वो ये होता है। तो इसको जितनी जल्दी हो सके अपने जहन में आप उतारो, आगे बढ़ो, वरना कैपिटल साफ करो, घर जाओ, ठीक है। अब देखिए सन फार्मा को हम लोग पकड़ते हैं। सन फार्मा के अंदर जो आप लोगों को हमने शेयर कर, शेयर किया था कि सन फार्मा में हमने 945 की कैंडल का एग्जैक्ट लो मार्क करके दिया था, ये 945, और ये साफ साफ हमने कह दिया था कि यहाँ से हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे। मार्केट देखिए फिर पूरे दिन ऊपर गई नहीं है, उसके नीचे ही क्लोज हो गई है। और 996, 995 का टारगेट दिया था, तो एग्जैक्ट टारगेट देखिए वहाँ तक हम लोगों का मार्केट 99505 तक और 996 यहाँ तक मार्केट गई, तो पूरे के पूरे टारगेट इसने हमें दिए। हालांकि हम खुद नाइन फोर, नाइन फिफ्टीन के लो पर हमने अपने प्रॉफिट्स बुक किए, है ना। बट ऐसे देखेंगे अगर जनरली देखेंगे तो जो प्राइस हमने बोला वहाँ तक मार्केट गई, है ना। अब आते हैं हायर टाइम फ्रेम के लेवल्स पर और किस तरह से हमने लेवल्स अपने ड्रॉ किए इसको देखेंगे। तो जैसे डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग आ जाते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर आप ये देखिए कि प्राइस एक अप ट्रेंड में है, ऊपर की दिशा में जा रहा है ना लगातार। ये हाइज लग गए थे मॉर्निंग में। जब आप देखोगे निफ्टी फार्मा, निफ्टी फार्मा के अपने ये लेवल्स हैं। मॉर्निंग में सन फार्मा के अंदर जो स्विंग लगे थे ना, एक ये लो लगा था, हाई था, अगेन ये लो था और ये हाई था। क्या हो रहा था, इसको जो लोज थे ये डाउन साइड की तरफ शिफ्ट होते चले आ रहे थे लगातार। लोज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे, सॉरी हाइज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे थे, जैसे एक ये, एक ये और एक ये। अब इसके बाद में क्या हुआ कि प्राइस ने अपने लोज को ब्रेक करना शुरू किया इस जगह से, यहाँ से 9:50 के आसपास से इसके अपने लोज ब्रेक होने लग गए थे और हाइस मॉर्निंग से ही डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे थे। पहली चीज़। दूसरा, ये हमारा एक एरिया था, ये हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट था और मार्केट एग्जैक्ट हमारे रेजिस्टेंस एरिया से रिवर्स होने की कोशिश कर रही थी। यहाँ पर रिवर्सल्स के साइन बन रहे थे। और यहाँ पर आप देखोगे कि जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था ना सन फार्मा के अंदर थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, हमने थोड़ा सा जल्दी ट्रेड ये एग्जीक्यूट किए थे। आपके ये वन ज़ीरो ज़ीरो सेवन, हाँ, इस जगह से अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट हुए थे। तो करीब 9:40 के आसपास या 9:40, 9:45 यहाँ पर ये ट्रेड्स एग्जीक्यूट हुए थे। मतलब यहीं पर था प्राइस हमारा 9:40 के बाद ही 9:45। और यहाँ पर तो फिर यहाँ पर जब हमने देखा ना कि एक रिवर्सल के बाद में, इस चीज़ को समझिएगा, प्राइस के हाइज यहाँ से गिर रहे हैं, ये भी हाई नीचे की तरफ शिफ्ट हो गया, ये भी हाई नीचे की तरफ शिफ्ट हुआ। अब इस रिवर्सल के बाद से प्राइस देखिए मेरा ये अप साइड की तरफ जाने लगा और दूसरा हाई जैसे ही प्राइस यहाँ पर लगाने जा रहा था, एक हाई लगाए बिना, मतलब कि प्रीवियस हाई को ब्रेक किए बगैर इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे इस ब्लैक वाली कैंडल ने क्लोजिंग कर दी। क्या चीज़ साफ होती है इससे? आप इस ग्रीन वाली कैंडल को देखो, इस वाली कैंडल ने, ब्लैक वाली कैंडल ने इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग कर दी।
सेम चीज़ यहाँ पर हुई थी, इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे इस ब्लैक वाली कैंडल ने क्लोजिंग कर दी, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाने लगा। वापस से देखिए ग्रीन कैंडल के नीचे ब्लैक वाली कैंडल ने क्लोजिंग की, मतलब कि हाइस पूरी तरह से प्रोटेक्ट हो रहे हैं और ग्रीन कैंडल के नीचे प्राइस क्लोजिंग करके ये साफ करने की कोशिश कर रही है कि अप साइड में जाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो जैसे ही 940 के बाद ये वाली जो कैंडल है 939, 940 के बाद हमें ये समझ में आने लगा कि सन फार्मा बहुत मुश्किल नहीं है कि अगर प्राइस अपना ये लो तोड़ देती है। और मॉर्निंग की न्यूज़ेस भी आप देख रहे थे, मार्केट किस तरह से गिरी है। आईटी सेक्टर में क्या मॉर्निंग से ही आईटी सेक्टर गिर रहा था, फार्मा सेक्टर भी नीचे ही था, और हम सिप्ला तो आज न्यूज़ में था, सिप्ला न्यूज़ में था, सिप्ला और डॉक्टर रेड्डी वगैरह ये सब न्यूज़ में थे, तो हमने वो न्यूज़ बेस्ड तो स्टॉक्स नहीं उठाए, हमने सन फार्मा को पकड़ लिया। एक हाई मूवमेंट इसने अप साइड की तरफ दिखाया ये वाला, और बाद में क्या हुआ ना, सन फार्मा जैसे जैसे अपने लोस तोड़ने लगा, बस हमको समझ में आ गया कि प्राइस अपने हायर टाइम फ्रेम के रेजिस्टेंस के पास में। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, 924 की कैंडल के नीचे जैसे ही प्राइस ने अपनी इस कैंडल से क्लोजिंग की, बस रिट्रेसमेंट में समझ में आ गया। सेक्टर और स्टॉक को साथ में मिला करके हमने क्या किया, स्विंग हाई पर अपना स्टॉप लॉस लगाया और नीचे की तरफ अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। ठीक है, अब डेली टाइम फ्रेम पर आओ आप, और डेली टाइम फ्रेम पर इन दो ग्रीन कैंडल्स को देखो, जो स्विंग्स लगे हैं, स्विंग्स के बाद में मार्केट हमारी अप साइड की तरफ गई है। सिर्फ इतनी सी चीज़ देखिए और गौर करने की कोशिश कीजिए कि कितनी ऐसी ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं जिसके नीचे मार्केट ने क्लोजिंग कर दी है, कितनी ऐसी ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं जिसके नीचे मार्केट क्लोज कर रही है, मतलब रेड कैंडल क्लोजिंग कर रही है। एक ये ग्रीन कैंडल बनी, इसके नीचे देखिए मार्केट ने क्लोजिंग नहीं की, ये ग्रीन कैंडल बनी, क्लोजिंग नहीं की, यहाँ पर देखिए एक ब्लैक कैंडल बनी, क्या इसके नीचे क्लोजिंग की गई? नहीं की गई। वापस से ग्रीन कैंडल कहाँ पर बन रही है, ये, क्या इसके नीचे क्लोजिंग की गई? बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट पर है, कोई क्लोजिंग नहीं। ठीक है, फिर से देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया, चला गया, चला गया, चला गया, यहाँ पर आया। पूरे ट्रेंड में ये एक इकलौती ऐसी कैंडल है कि जिसके नीचे प्राइस हमारा क्लोज कर रहा है। नेक्स्ट डे अगर हमें मौका मिलता है तो हम लोग इन्हीं लेवल्स के पास से सन फार्मा हो या कोई भी स्टॉक हो, हम उसे शॉर्ट करेंगे। ट्रेंड आइडेंटिफाई करने के और भी तरीके होते हैं। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, अपने हायर टाइम फ्रेम के कुछ लेवल्स निकाल लेते हैं। यहाँ पर अगर हम ये बात बोल रहे हैं कि हम लोग शॉर्ट करेंगे तो इसका मतलब ये होता है कि हम बाइंग को अवॉइड करेंगे। सेलिंग करेंगे का मतलब ये होगा कि यहाँ से फिर हम लोग बाइंग को अवॉइड करेंगे। अगर हमें मौका भी मिल रहा है बाइंग का तो फिर हम इसको अवॉइड करते हैं।
समझ गए? अब मेरे पास ये दो लेवल्स हो गए जो कि हायर टाइम फ्रेम के हैं। अब यहाँ से अगर हमें सेलिंग का मौका मिलेगा तो हम सेल कर देंगे, और अगर प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है तो वो चला जाए, मेरे किसी काम का नहीं है। सिंपल सा देखिए सिस्टम है, कोई इसके अंदर मैथमेटिक्स या कोई भी बहुत बड़ी चीज़ वैसा नहीं है ना, कॉम्प्लिकेशंस, छोटी सी चीज़ है। लेकिन जब हम लोग काम करने जा रहे हैं ना तो इतने पेशेंस के साथ में मार्केट में कोई लेवल वगैरह ड्रॉ नहीं करते हैं, हम रेड कैंडल को देख करके शॉर्ट कर देते हैं। अब आजकल तो ये स्ट्रीम्स वगैरह काफ़ी चल गई हैं। कुछ मेंबर्स से जब बात होती है तो पता चलता है कि दिन में बीस बीस तीस तीस हज़ार लोग स्ट्रीम पर लगे हुए हैं। क्या सोच करके लगे रहते हैं? मतलब स्ट्रीम करना कोई गलत बात नहीं, ठीक है, वो भी अच्छी चीज़ है। आपको क्या लग रहा है कि वो स्ट्रीम देख करके प्रॉफिट बना लोगे आप? आप खुद एक्सीडेंट, आपका एक्सीडेंट होता है उससे। एक चाहे वो डेरिवेटिव्स हो चाहे स्टॉक हो, स्टॉक में भी काम अगर कर रहे हो और आपका भी उसमें सेलिंग का है और किसी दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो वो तो बाइंग के लिए बैठा हुआ है, आप सेलिंग के लिए, आप कंफ्यूज हो जाओगे। आपने सोचा था सेलिंग, वो सेल हो गया, लेकिन जिसको आप देख रहे हो वो बाइंग के लिए बोल रहा था, वो तो ठीक है, वो तो परफेक्ट बैठा हुआ है, उसने बाइंग नहीं की क्योंकि वो बाइंग के लिए देख रहा था, स्टॉक नीचे गिर गया, ठीक, उसने बाइंग नहीं की। आपका क्या हुआ? आपने तो अपना नुकसान कर लिया ना। आपको क्या लगता है कि हम भी सेलिंग करने के लिए बैठे हुए हैं और अगर ये भी बोल देगा सेलिंग के लिए तो मेरा और कंफर्म हो जाएगा, हो गया, वाह अब हम ट्रेडर बन गए। ये सब बेवकूफ़ी होती हैं, छोटी छोटी ऐसी चीज़ें ना जिसको कि हमने बहुत पास से, बहुत करीब से महसूस किया है। अगर ट्रेडर बनना है तो मतलब ट्रेडर बनने बनना है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर वाकई में ट्रेडिंग करनी है ना तो सब कुछ छोड़ देना होगा, सब कुछ भूल जाना होगा। कोई क्या कर रहा है कोई क्या नहीं कर रहा है ना, मतलब नहीं है उससे। जितना हो सके कैपिटल को सेफ रखो, जो आपके सिस्टम पर सही है उस पर काम करो, भले वो गलत है। लेकिन अगर आपका सिस्टम बोल रहा है बाई और बाकी सबके सिस्टम बोल रहे हैं सेल, तो सबको सेल करने दो, लेकिन आप बाई ही करोगे। इतनी चीज़ याद रखो। और ये क्यों हम स्ट्रीम वगैरह क्यों बोल रहे हैं ना, क्योंकि वही है, प्रॉफिट तुम इसीलिए तो नहीं बना पा रहे हो ना, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, डाइवर्ट करती हैं आपको एक सही जगह से। बचो इससे। हर हफ्ते दस दिन में स्ट्रेटजी चेंज कर देते हो, इसीलिए मुश्किल होती है, बचो इससे। और हम क्या ही बोलेंगे आपको, हमें लग रहा है कि बीस पच्चीस मिनट का ये वीडियो बन जाएगा अपना ये पूरा। क्या है इस वीडियो में, सिर्फ एक तरह का लेक्चर ही तो चल रहा है, बाकी ट्रेड समझाने में इतना टाइम लगा। हमने बोल दिया कि ठीक है दो ग्रीन कैंडल बन गई हैं, अब आज आप लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाओ। क्या यहीं से हम लोगों ने शॉर्ट नहीं कर दिया इसको? आप थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर जाओ, स्विंग हाई के अपने स्टॉप लॉसेस बन गए और नीचे नाइन नाइन्टी फाइव और नाइन नाइन्टी फोर यहाँ का अपना टारगेट है, हो गया। ट्रेड तो सिंपल है। वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स के थ्रू देखोगे आप तो देखो डेली टाइम फ्रेम पर चले आप। अब इसमें देखिएगा वॉल्यूम, हाँ एक चीज़ देखिए वॉल्यूम, यहाँ पर वॉल्यूम्स में क्या हो रहा है कि प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है ना और वॉल्यूम्स गिर रही हैं, लगातार वॉल्यूम्स गिर रही हैं, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है। और अगेन देखिए क्या हुआ है कि यहाँ पर प्राइस रिजेक्ट हो रहा है और वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं। क्या यहाँ पर ये डाइवर्जन नहीं शो हो रहा है?
वॉल्यूम गिर रही है और ये कैंडल्स तो कितनी बड़ी बड़ी बन रही है, प्राइस अपसाइड की तरफ जा रहा है। और इनसे ज़्यादा ये जो दो कैंडल्स बनी है ना वॉल्यूम की, इनसे ज़्यादा वॉल्यूम, ये दो कैंडल्स की वॉल्यूम देखो आप, और इनसे ज़्यादा वॉल्यूम, लेकिन कैंडल्स में तो मूवमेंट ही नहीं है। हाई लो हाई लो लगा करके जहाँ पर इसने ओपनिंग की थी वहीं पर क्लोजिंग कर दी। तो प्राइस की बॉडी नहीं बन रही है, वॉल्यूम्स बन रही है, मतलब कि ये तो डाइवर्जन है। और उसके बाद में हुआ क्या कि इन पॉजिटिव कैंडल्स के नीचे आकर के मार्केट क्लोजिंग कर रही है। और कितना साफ सिग्नल चाहिए आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, है तो मार्केट सामने है आपके, बस देखो, देखने का नज़रिया होना चाहिए और काम करो, डाइवर्ट मत हो जाओ। देखा देखी शोरगुल में, लाइट्स में और सारी चीज़ों में खो मत जाओ, फोकस्ड रहो, काम हो जाएगा। कुछ ऐसी चीज़ रही है वीडियो में जो कि समझ में ना आई हो तो कमेंट कर दीजिएगा, उसका ज़रूर से ज़रूर हम रिप्लाई करेंगे। लेकिन जितना हो सके फोकस्ड रहो, एक सिस्टम के ऊपर बिलीव करो, ऑप्शन से दूर रहो, ऑप्शन से दूर रहो, इक्विटी की फील्ड में आओ, प्राइस एक्शन की प्रैक्टिस करो, उसके बाद में जब इधर प्रॉफिटेबल हो जाओ तो उधर जा करके फिर काम करो, ठीक है ना। Thanks, good bye and we will meet. Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो। Okay, so thank you and कल मिलते हैं हम लोग वापस से।